अस्सलाम वालेकुम। Exercise 1.2 question number 32। इस क्वेश्चन में वो कह रहा है एफ ऑफ एक्स की वैल्यू 3 होगी अगर जो एक्स है वो less than equal to minus two है। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि अगर इस एक्स की जगह पे माइनस टू आ जाए, क्योंकि x is minus equal to minus two, अगर इस एक्स की जगह पे माइनस टू आ जाए तो हम एफ ऑफ एक्स की वैल्यू 3 लिखेंगे। और अगर इस एक्स की जगह पे माइनस टू से लेस कोई भी वैल्यू आ जाए, minus three, minus four, minus five, तब भी हम वैल्यू 3 ही लिखेंगे। क्यों? क्योंकि एफ ऑफ एक्स डिफाइंड है 3 if x is less than equal to minus two. अगर एक्स की वैल्यू माइनस टू के इक्वल आ जाए या उससे लेस आ जाए तो एफ ऑफ एक्स की जगह पे 3 लिखेंगे। और अगर एक्स की वैल्यू माइनस टू से ग्रेटर आ जाए लेकिन 2 से लेस हो तो फिर हम minus one by two x square लिखेंगे। ये फंक्शन इस तरह डिफाइन होगा। मीन्स अगर यहाँ पे माइनस टू से ग्रेटर वैल्यू कौन सी होगी, minus one, zero, one, one point five, कोई भी वैल्यू आ सकती है माइनस टू और टू के दरमियान, तो फंक्शन इस तरह डिफाइंड होगा। और अगर x की वैल्यू 2 से ग्रेटर कोई भी आ जाए या 2 के इक्वल आ जाए तो फिर function f of x is equal to 3 ये डिफाइंड होगा। अब हमें क्वेश्चन में वो कह रहा है find limit x approaches to plus minus two, ऊपर प्लस लिखा हुआ है, मीन्स हमने राइट लिमिट फाइंड करनी है प्लस टू के लिए भी और माइनस टू के लिए भी। तो हम सबसे पहले ऐसा करते हैं, limit x approaches to plus two के लिए राइट लिमिट फाइंड करते हैं, प्लस टू पर प्लस लिख देते हैं f of x. Plus two ऊपर प्लस का क्या मतलब है? इसका मतलब है एक्स अप्रोचेस कर, एक्स अप्रोच कर रहा है 2 को, पॉजिटिव का मतलब है यानी कि राइट साइड से एक्स की वैल्यू 2 से थोड़ी सी बड़ी है। 2 पॉजिटिव का मतलब है कि एक्स की वैल्यू 2 से थोड़ी सी बड़ी है। तो देखो एक्स ग्रेटर देन 2 कहाँ पे लिखा हुआ है, x is less than 2, x is greater than minus two, less than 2, x is greater than 2, means ये वैल्यू 3 डिफाइंड होगी। तो हम एफ ऑफ एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे, 3।
Limit x approach to two positive, आगे लिख देंगे थ्री। थ्री क्यों लिखा है? क्योंकि x जो है वो ग्रेटर देन टू है, तो यहाँ पे वैल्यू x, x तो है ही नहीं जहाँ पे वैल्यू पुट करें, तो सिंपल थ्री इसका आंसर आ गया। अब limit x approaches to minus two, plus two के लिए किया है, अभी माइनस टू के लिए करेंगे और ऊपर लिख देंगे प्लस, मीन्स x जो है अप्रोच कर रहा है माइनस टू को, लेकिन राइट साइड से, मीन्स x जो है माइनस टू से ग्रेटर वैल्यू है। अब ये लेस वैल्यू ग्रेटर वैल्यू ये है क्या? ये real line, real number line हमने ड्रा की है, यहाँ पे आता है ज़ीरो, ये हमारे पास होता है वन, ये हमारे पास होता है टू, ये हमारे पास होता है थ्री एंड सो ऑन, इस तरफ नंबर जाते हैं और लास्ट पे जाके इन्फिनिटी आ जाता है। लेफ्ट साइड पे मूव करें, minus one, minus two, minus three, minus four और इस तरफ मूव करें तो माइनस इन्फिनिटी। अगर तो ये कहा जाता है एक्स अप्रोच कर रहा है माइनस टू, तो देखें माइनस टू तो ये है, अब यहाँ तो एक्स इस तरफ से अप्रोच कर रहा है माइनस टू को, यहाँ इस तरफ से अप्रोच कर सकता है माइनस टू को, दोनों तरफ से माइनस टू को अप्रोच कर सकते हैं ना। मीन्स कहा जा सकता है ना कि माइनस टू यहाँ पे कोई एक्स है और इतना करीब है माइनस टू के, हम माइनस टू कंसिडर करते हैं, या वो यहाँ पर है और वो इतना करीब है माइनस टू के कि हम माइनस टू ही कंसिडर करते हैं। अभी अगर तो वो राइट साइड से अप्रोच कर रहा हो तो हम माइनस टू लिख के ऊपर छोटा सा प्लस लिख देते हैं, और अगर वो लेफ़्ट साइड से अप्रोच कर रहा हो तो माइनस टू लिख के ऊपर माइनस लिख देते हैं। तो अब यहाँ पे लिखा हुआ है माइनस टू पॉजिटिव पर प्लस लिखा हुआ है, मतलब वो उसके राइट साइड पे, और राइट साइड पे वैल्यू क्या होती है, माइनस टू से ग्रेटर। एक बात याद रखना, कोई भी नंबर लिखा हुआ है उस नंबर के अगर राइट साइड पे कोई वैल्यू है तो वो उस नंबर से बड़ी वैल्यू होगी, और अगर उस नंबर के लेफ़्ट पे कोई वैल्यू लिखी हुई है तो वो हमेशा उस नंबर से छोटी वैल्यू होगी। मीन्स अगर मैं कहूँ ज़ीरो वन, वन राइट साइड पे है तो वन ग्रेटर वैल्यू है ज़ीरो से, ज़ीरो ग्रेटर है माइनस वन से, माइनस वन ग्रेटर है माइनस टू से, मीन्स माइनस वन बड़ा है माइनस टू छोटा है। तो अगर माइनस टू पॉजिटिव ऊपर प्लस लिखा हुआ है, इसका मतलब एक्स की वैल्यू माइनस टू से बड़ी वैल्यू है। तो देखें x greater than minus two किधर लिखा हुआ है, ये, तो हम ये वाली वैल्यू लिखेंगे। तो <clears throat> हम इसके लिए क्या करेंगे, हम इसको दोबारा लिख लेते हैं, limit x approaches to minus two plus f of x is equal to limit x approaches to minus two plus, अब x is greater than minus two, x is greater than minus two यही लिखा हुआ है ना, तो हम क्या करते हैं ये वाली वैल्यू लिखेंगे minus one by two x square. तो इधर हमारे पास आ जाएगा minus one by two x square. Value लिख देते हैं एक्स की, minus two square minus one by two into four, तो ये आंसर आ गया माइनस टू। अब अगर देखें तो माइनस टू की राइट लिमिट भी फाइंड कर ली हमने, left limit, right limit minus two की और प्लस टू की दोनों की फाइंड कर ली। अब आते हैं इस तरफ, x approaches to two left limit और x approaches to minus two left limit, यानी कि यहाँ पे भी दो लिमिट्स वो हमसे फाइंड कर, करवा रहा है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे limit x approaches to two left limit f of x is equal to limit x approaches to two left limit. अब टू के ऊपर नेगेटिव माइनस का साइन है, इसका क्या मतलब है, x approach कर रहा है टू को, लेकिन वो वैल्यू टू से थोड़ी सी कम है। x approach कर रहा है टू को बट लेफ्ट साइड से अप्रोच कर रहा है। तो हम इसको क्या कर पढ़ेंगे, इसको इस तरह कह सकते हैं x is less than two. Question में देखते हैं x लेस देन टू ये वैल्यू आएगी। तो इसके लिए फंक्शन क्या डिफाइंड होता है, f of x is equal to minus one by two x square. तो हम यहाँ पे लिखेंगे minus one by two x square, f of x की वैल्यू लिख दी हमने। हमने सिंपल ये देखना है कि एक्स अप्रोच कर रहा है, जिस नंबर को अप्रोच कर रहा है, अब उसकी लेफ्ट लिमिट है कि राइट लिमिट है। अब minus one by two value two square is equal to minus one by two four, two cancel by four minus two, इसका आंसर आ गया माइनस टू। अब देखें, अब हमने x approaches to plus two left limit find कर लिया। अब x approaches to minus two left limit find करेंगे, तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे, उसके लिए हम लिखते हैं limit X approaches to minus two, left limit f of x is equal to limit x approaches to minus two. अब लेफ्ट लिमिट के लिए मींस x अप्रोच कर रहा है माइनस टू को, लेकिन लेफ्ट साइड से, मतलब x is less than minus two. Minus का मतलब है less than, x is less than minus two. अगर पॉजिटिव होता है x is greater than minus two. तो अब लेस देन माइनस टू आप लोग क्वेश्चन में देखो कहाँ पे आ रहा है, x is less than minus two, value is three. हम सिंपल थ्री वैल्यू पुट करेंगे, हम यहाँ पे पुट कर देते हैं simple three. So answer is three. Thank you.